जैसा कि मैं आप सभी लोगों को power point बिल्कुल शुरू से सिखा रहा हूं और ये पार्ट 2 है। पार्ट 1 के अंदर हमने power point के इंट्रोडक्शन यानी परिचय के बारे में कंप्लीट सीख लिया है। पार्ट 2 के अंदर हम लोग जो है power point के होम टैब के बारे में कंप्लीट जानकारी सीखने वाले हैं। बस आपको ये वीडियो पूरा देखना है और जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ उसे आपको अच्छे से सुनना है और समझना है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि power point के होम टैब के एक एक ऑप्शन की जानकारी आपको अच्छे तरीके से पता चल जाएगी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। power point को ओपन करने के लिए आपको जो है विंडोज़ के साथ are button दबाना है। ये जो रन कमांड खुलती है इसके अंदर मैंने आपको बता दिया है कि पावर PNT लिखना है, पावर PNT, ये स्पेलिंग आप देख लीजिए। इतना लिखने के बाद आपको जो है ओके बटन पर क्लिक कर देना है तो power point खुल जाएगा। power point की विंडो का कंप्लीट परिचय मैंने आप सभी को बता दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी power point की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करके सभी वीडियोस को देख पाओगे। आज हम लोग होम टैब के अंदर जितने भी भाग हैं और इन भाग के अंदर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं इनको कैसे आप यूज़ करोगे, इनका यूज़ क्या है, कैसे आपको इस्तेमाल करना है, इसके बारे में पूरा डिटेल में जानकारी आपको देने वाला हूँ। आप सभी लोग जो है इस वीडियो को लाइक कर दो यार, आप लोग लाइक नहीं करते हो। आप सभी के लिए इतनी मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ लेकिन आप लोग लाइक नहीं करते हो। आपके लाइक कर देने से मुझे पैसे नहीं मिलते हैं, बस एक थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है कि लोग मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं। तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। चलिए बात करते हैं होम टैब के सबसे पहले वाले भाग में, जो कि है क्लिपबोर्ड। क्लिपबोर्ड को जब मैं MS word पढ़ा रहा था उसमें मैंने आप सभी को क्लिपबोर्ड के बारे में बताया है। सेम वही काम यहाँ पर आपको power point में भी मिल जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ गुलाब और गुरु, मैंने यहाँ पर लिखा gulab guru. अगर मुझे जो है इसे कॉपी कट पेस्ट करना है तो मैं यहाँ से कॉपी कट पेस्ट कर सकता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर जो है मुझे गुलाब को यहाँ से कॉपी करना है और इसके अंदर भी पेस्ट करना है, तो मैं यहाँ पर गुलाब को सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पर जो है कॉपी बटन पर क्लिक करूँगा। अब ये जो है कॉपी हो चुका है। अब हमको जो है इस टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करना है और इस पर आप राइट बटन क्लिक करके भी इसको जो है पेस्ट कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पर भी क्लिक कर दोगे तो ये इसके अंदर पेस्ट हो जाएगा। अभी देखिए ये गुलाब जो लिखा हुआ था इसके अंदर पेस्ट हो चुका है। तो यहाँ से आपको कॉपी और पेस्ट समझ में आ गया होगा। अगर आप जो है इसे कट करके यहाँ पर लाना चाहते हो तो इस कंडीशन में आपको इसे सेलेक्ट करना होगा।
यहाँ पर आपको जो है कट बटन पे क्लिक करना होगा, तो यहाँ से वो कट हो जाएगा। जहाँ पर भी आप यहाँ पर इसको पेस्ट करोगे वहाँ पर ये जो आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग जो है इसको पेस्ट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ से हमने जो गुरु कट किया था वो यहाँ पर आकर के पेस्ट हो चुका है। कॉपी कट पेस्ट को बस आपको इस तरीके से समझना है कि अगर आप जो है किसी भी वर्ड की या फिर कोई भी इमेज, कोई भी शेप अगर आपने ली है, उसकी अगर आप कॉपी तैयार करना चाहते हो तो आपको कॉपी पेस्ट करना होता है। लेकिन अगर आप जो है किसी भी टेक्स्ट को यहाँ पर नहीं चाहते थे बल्कि दूसरी जगह पर चाहते थे, तब जो है आप यहाँ पर कट पेस्ट का इस्तेमाल करोगे। कट करने से ये टेक्स्ट यहाँ से हट जाता है और जहाँ पर आप पेस्ट करोगे वहाँ पर चला जाता है। इसी के अंदर आपको जो है फॉर्मेट पेंटर मिलता है। इसका काम क्या है कि अगर आप जो है किसी भी टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर देते हो उसको ये कॉपी कर लेता है। जैसे मैं इसको जो है सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से मैंने इसको बोल्ड कर दिया, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लिया, यहाँ से मैंने क्या किया इसका जो है कलर रेड कर दिया और यहाँ पर जो है मैंने थोड़ा सा इसको इटैलिक कर दिया। अब क्या है इसकी सेम फॉर्मेटिंग जो है हमको इसके अंदर भी अप्लाई करनी है, तो हम जो है इसके अंदर क्लिक कर देंगे, यहाँ पर आएंगे फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है इस तरीके से आपका जो है ब्रश जैसा आपका जो है कर्सर बन जाएगा। इसके बाद जिस भी टेक्स्ट के अंदर आपको जो है इसकी फॉर्मेटिंग को पेस्ट करना है तो आप जो है इसको इस तरीके से सेलेक्ट करके छोड़ दीजिए। तो देखोगे इसकी सेम फॉर्मेटिंग जो है इसके अंदर भी अप्लाई हो जाएगी। फॉर्मेट पेंटर को बस आपको इतना समझना है कि किसी भी टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग को अगर कॉपी करना है कि उसमें कौन सा फॉन्ट स्टाइल है, कितना बोल्ट है, कितना फॉन्ट का साइज है, वो सब कुछ अगर आप कॉपी करना चाहते हो तो आप फॉर्मेट पेंटर पर क्लिक करके उसकी फॉर्मेटिंग को कॉपी करके किसी दूसरे टेक्स्ट में भी अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ से आपको जो है ये जो क्लिपबोर्ड में ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इनके बारे में आपको कंप्लीट पता चल गया होगा। अब बात करते हैं स्लाइड वाले भाग में ये जो सारे ऑप्शन हैं आखिर इनको कैसे यूज़ करना है और किस काम में ये सब आते हैं। इसमें जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है न्यू स्लाइड का। अगर आप जो है इस स्लाइड पे काम कर चुके हैं और नई स्लाइड जो है इंसर्ट कराना चाहते हो तब ये ऑप्शन काम करता है। बस आपको इस पर क्लिक करना होता है, एक नई स्लाइड इस तरीके से आ जाती है। अभी देखिए ये पहले वाली स्लाइड थी और यहाँ पर जो है दूसरी स्लाइड है। आप जहाँ पर काम करोगे वहाँ पर आपको एक ही स्लाइड दिखाई देगी, लेकिन नेविगेशन पैनल में आपको सारी की सारी स्लाइड इस तरह से लिस्ट बाय लिस्ट दिखाई देती है। अब अगर आपको जो है दूसरी स्लाइड पे काम करना है तो आप जो है दूसरी स्लाइड पर क्लिक करिए और यहाँ से काम कर सकते हैं। इसी में अगला ऑप्शन है लेआउट का। अगर आप जो है इस स्लाइड का लेआउट चेंज करना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ से आपको काफ़ी सारे लेआउट मिल जाते हैं, तो आप इस पर जो भी लेआउट आपको पसंद है उस पर बस क्लिक कर दीजिए तो इस स्लाइड का लेआउट जो है चेंज हो जाएगा। उसी में जो है अगला ऑप्शन है रीसेट का। अगर आपने जो इस स्लाइड में लिखा है उसको आप पहले जैसा रीसेट करना चाहते हो तो आप उस स्लाइड को सिलेक्ट करिए जिसके अंदर आपको सारी जो चीज़ें आपने लिखी है उसको रीसेट करना है और रीसेट बटन पर क्लिक करिए, सारी चीज़ें पहले जैसी हो जाएगी, यानी जो हमने फॉर्मेटिंग की थी वो बिल्कुल यहाँ से हट चुकी है। अगर आपको जो है किसी भी स्लाइड को डिलीट करना है तब ये डिलीट ऑप्शन काम करता है। आपको जिस भी स्लाइड को डिलीट करना है उस स्लाइड पे क्लिक करके उसको जो है सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद डिलीट ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो वो डिलीट हो जाएगी स्लाइड। ठीक है, और न्यू स्लाइड का ऑप्शन आपको राइट बटन क्लिक करने पे भी यहाँ पर भी मिल जाता है। आप यहाँ पर भी क्लिक करके एक नई स्लाइड को इस तरीके से इंसर्ट करा सकते हो। तो यहाँ से स्लाइड वाले भाग में जितने भी ऑप्शन हैं इनके बारे में आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं फ़ॉन्ट वाले भाग में जितने ऑप्शन हैं आप इसको कैसे इस्तेमाल करोगे। तो इसको इस्तेमाल करने के लिए हम लोग फर्स्ट स्लाइड में कुछ जो है टेक्स्ट को लिख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ गुलाब, डबल ए हो गया कोई बात नहीं, gulab guru computer मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, सिर्फ gulab guru computer मैंने यहाँ पर लिखा। लिखने के बाद जो है अगर आप इसको बोल्ड करना चाहते हो, इटैलिक करना चाहते हो, इसका फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहते हो, इसको बड़ा करना चाहते हो, तब ये सारे ऑप्शन काम आते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है, जैसे कि मैं जो है इसका स्टाइल चेंज करना चाहता हूँ तो मैं इसे माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके इसको जो है सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद यहाँ पर जो है फ़ॉन्ट स्टाइल पर हम लोग आएंगे। यहाँ पर आपके कंप्यूटर में जितने भी फ़ॉन्ट इंस्टॉल होंगे उन सभी की लिस्ट यहाँ पर दिखाई देगी। जो भी फ़ॉन्ट स्टाइल आपको पसंद आता है नीचे की साइड में आप जा करके देख सकते हो। जो भी आपको फ़ॉन्ट स्टाइल अच्छा लगता है आपको जस्ट उस पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करते ही वो फ़ॉन्ट स्टाइल इसके अंदर अप्लाई हो जाएगा। आप चाहो तो दोबारा से इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद और कोई दूसरा भी फ़ॉन्ट स्टाइल इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। हम जो है ये वाला फ़ॉन्ट स्टाइल रख लेते हैं, ये काफ़ी मुझे अच्छा लग रहा है। इसके बाद जो है अगला ऑप्शन है फ़ॉन्ट साइज़ को लेकर के। अगर आप इस फ़ॉन्ट के साइज़ को कम या ज़्यादा करना चाहते हो, ये जो आपने लिखा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ से आप जो है कम कर सकते हो, जितना नीचे की साइड में जाओगे वो कम होगा, जितना ऊपर की साइड में आओगे वो बड़ा होगा। तो जो जितना भी आपको फ़ॉन्ट का साइज़ रखना है आप उतना करके यहाँ तक लाने के बाद उस पर जो है क्लिक कर दीजिए तो उतना फ़ॉन्ट का साइज़ हो जाएगा। वही काम आप जो है यहाँ पर मैनुअली भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको पॉइंट टू पॉइंट आपका फ़ॉन्ट का साइज़ बढ़ता है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद पॉइंट टू पॉइंट घटता है। अभी देखिए यहाँ पर 60 पे हमारा फ़ॉन्ट का साइज़ है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखिए पॉइंट टू पॉइंट मतलब थोड़ा थोड़ा पॉइंट करके छोटा हो रहा है और यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो थोड़ा थोड़ा पॉइंट करके ये बड़ा हो रहा है। तो अगर आप मैनुअली जो है इसको बढ़ाना घटाना चाहो तो आप इस बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। इसी में जो है अगला ऑप्शन है ये है क्लियर फॉर्मेटिंग का। अगर आप जो है इसके अंदर कोई फॉर्मेटिंग कर देते हो, जैसे कि हम इसे बोल्ड कर देते हैं, बोल्ड तो ये है ही, और इसका जो है कलर इसको जो है थोड़ा सा चेंज कर देते हैं और इसके अंदर इटैलिक कर देते हैं, ये सारी फॉर्मेटिंग कर देते हैं। ये सब करने के बाद अगर हमको जो है इसको पहले जैसा करना है तो हम क्या करेंगे, क्लियर फॉर्मेटिंग पे क्लिक कर देंगे। जिस समय हमने इस टेक्स्ट को लिखा था जो फॉर्मेटिंग थी सिर्फ वही रह चुकी है, जो इसके अंदर हमने जो है स्टाइल, फॉन्ट का साइज, बोल्ड, इटैलिक किया था वो सब कुछ जो है इसका क्लियर हो चुका है। फिर से जो है हम इसको कंट्रोल जेड करके इसको पहला जैसा कर लेते हैं। वो चीज़ें मैंने आपको बस समझाने के लिए बताई है। अगला ऑप्शन है बोल्ड, तो इस पर क्लिक करके आप जो है अपने टेक्स्ट को थोड़ा सा बोल्ड कर सकते हो। जैसे कि मैं जो है इस पर अगर अप्लाई करूँगा तो अभी ये बोल्ड साइज़ वाला ही हमने फ़ॉन्ट स्टाइल लिया है, जिसकी वजह से ये अप्लाई नहीं हो रहा है।
तो यहाँ से मैं जो है इसका साइज़ थोड़ा सा कुछ ऐसा करता हूँ, तब आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा। अगर जो है मुझे इसे थोड़ा सा बोल्ड करना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, थोड़ा सा देखिए बोल्ड हो चुका है। इटैलिक करना है, थोड़ा सा टेढ़ा होगा। अंडरलाइन करनी है, इसके नीचे एक लाइन आ जाएगी। इस तरीके से आप ला सकते हो। अगर इन सभी चीज़ों को अगर आप हटाना चाहो तो इस पर ही क्लिक करना होगा, दोबारा से आपको ये सारी चीज़ें हट जाती हैं। तो इसे बोल्ड रहने देते हैं, काफ़ी अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा साइज़ जो है इसका इतना कर लेते हैं। इसी में जो है अगला ऑप्शन है स्ट्राइक थ्रू का। इसका इस्तेमाल करके आप जो है टेक्स्ट को बीचों बीच से काट सकते हो। देखिए जो भी मैं काम कर रहा हूँ, जब मैं इस कंप्यूटर को सेलेक्ट करके बता रहा हूँ कि कंप्यूटर जी सिर्फ इन्हीं चीज़ों में अप्लाई होना चाहिए, तभी ये इसमें चीज़ें अप्लाई हो रही हैं। जैसे कि अगर मैं सिर्फ इतने को ही सेलेक्ट करूँगा और इसको अनबोल्ड कर दूँगा तो देखिए सिर्फ इतना ही अनबोल्ड हुआ है, बाकी सारी चीज़ें बोल्ड हैं। ठीक है, तो मैं ये चीज़ें आपको क्यों बता रहा हूँ कि बस आपको कंप्यूटर चलाते वक्त ये ध्यान देना है कि जो चीज़ें आप कंप्यूटर को सेलेक्ट करके बताओगे कि इतने में ही चीज़ें अप्लाई होनी चाहिए, उतने में ही आपका सारा काम जो करोगे वही होगा। ठीक है, तो इसको बोल्ड कर देते हैं। फिर से जो है सभी को सेलेक्ट करते हैं। अब जो है स्ट्राइक थ्रू के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ये बीच से जो है हमारे टेक्स्ट को कट कर देता है, बस यही छोटा सा काम है। अगर आपको इसकी इस तरीके से कहीं पर भी ज़रूरत पड़ रही है तो आप इसको अप्लाई कर लीजिए, वरना यहाँ पर क्लिक करके इसको हटा सकते हैं। अगला ऑप्शन इसके अंदर है, ये जो है शेडो का है। ये जो है इसका इस्तेमाल करके आप जो है अपनी टेक्स्ट में थोड़ा सा शेडो दे सकते हो। अभी के टाइम में देखोगे यहाँ पर कोई भी शेडो नहीं है, लेकिन अगर आप जो है इसको क्लिक करके सेलेक्ट करते हो, पूरा ड्रैग करके यहाँ पर क्लिक कर देते हो तो देखोगे आपके ने जो टेक्स्ट लिखा है उसके जो बगल में थोड़ी सी शेडो आ रही है, जो कि देखने में काफ़ी कमाल की भी लग रही है। अगर आपको ऐसा शेडो लाना है तो आप इस बटन का इस्तेमाल करके ला सकते हो। अगला ऑप्शन है ये जो है आप जो है कैरेक्टर स्पेसिंग को जो है लूज कर सकते हो, टाइट वगैरह कर सकते हो। अभी देखिए ये नॉर्मल में है, अगर मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर क्लिक करता हूँ, देखिए ये नॉर्मल पे सिलेक्टेड है। अगर आप जो है टाइट पे क्लिक कर दोगे तो ये जो लेटर है ना वो थोड़े थोड़े सिकुड़ जाएंगे, मतलब इसकी जो स्पेसिंग है बीच की वो थोड़ी कम हो जाएगी। अगर आप वेरी टाइट पे कर दोगे तो और भी कम हो जाएगी, लूज पे कर दोगे तो ज़्यादा हो जाएगी। मैं इसको थोड़ा सा अप्लाई करके दिखाता हूँ। जैसे मैं टाइट पे क्लिक करूँगा तो देखिए थोड़ा सा टाइट हो चुका है। फिर से वेरी टाइट पे क्लिक करते हैं और कम स्पेस हो गया है बीच का। और वहीं अगर मैं लूज पे क्लिक कर देता हूँ तो देखिए दूर दूर चला गया है। फिर से जो है हम इस पर जाकर वेरी लूज कर देंगे तो और दूर दूर चला जाएगा। तो इसको जो है हमेशा आप नॉर्मल पे रहने दीजिए। अगर आपको जो है कभी इसकी ज़रूरत पड़ती है तो आप इन सभी ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी में जो है अगला ऑप्शन है चेंज केस का। इस बटन पे क्लिक करके आप जो है जो भी टेक्स्ट को सिलेक्ट किए रहोगे वो एक बार में ही आप कैपिटल लेटर में, एक बार में ही आप स्मॉल लेटर में कर सकते हो। यहाँ पर और भी स्टाइल दिए गए हैं। ये चीज़ें मैंने आपको MS word में भी बता रखी है। फिलहाल मैं यहाँ पर भी आप सभी को ये चीज़ें बता देता हूँ। जैसे मैं अपर केस पर क्लिक करता हूँ, देखिए जो भी हमने gulab guru computer लिखा था वो सभी के सभी कैपिटल लेटर में हो चुके हैं। अगर मैं इसी पर क्लिक करके जो है लोअर केस में कर देता हूँ, सभी चीज़ें जो है लोअर केस में हो चुकी है।
यहाँ से जो है हम लोग सेंटेंस केस में कर देंगे तो पहला वाला हमारा जो ये था वो बड़ा रहेगा और बाकी सब सेंटेंस केस के अकॉर्डिंग रहेंगे। तो अगर आपको जो है कभी केस को चेंज करने की ज़रूरत पड़ी, आप कितने ढेर सारे टेक्स्ट को लिख लिए हैं और आप उसको एक ही बार में जो है अपर केस में करना चाहते हो, एक ही बार में लोअर केस में करना चाहते हो या सेंटेंस केस में बनाना चाहते हो, तो आप इन ऑप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हो। बस इस पर क्लिक करिए, वो उस तरीके से अप्लाई हो जाएगा। इसी में जो है अगला ऑप्शन है टेक्स्ट कलर है। इससे जो है आप जो भी टेक्स्ट लिखे हो उसको कलर कर सकते हो। जैसे कि मैं जो है इसी में से सिर्फ ये जो गुरु लिखा हुआ है इसको जो है कलर करके आपको दिखाता हूँ। जिस भी टेक्स्ट को आपको कलर करना है बस उसे सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद जो है आप यहाँ पर आइए और यहाँ पर ढेर सारे कलर आपको मिलेंगे। जो भी कलर आप इसके अंदर रखना चाहते हो बस उस पर ला करके क्लिक करके उसके ऊपर छोड़ दीजिए, तो वो कलर इसके अंदर अप्लाई हो जाएगा। तो बस आपको इतना समझना है कि आपने जो भी टेक्स्ट लिखे हैं अगर आप उसको कलर करना चाहते हो, कलर उसका चेंज करना चाहते हो, तो आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं पैराग्राफ वाले में। ये जो सारे ऑप्शन हैं इनको आप कैसे इस्तेमाल करोगे। तो इनको इस्तेमाल करने के लिए मैं यहाँ पर एक छोटी सी लिस्ट बना देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक छोटी सी लिस्ट बना दी है। लिस्ट में मैंने जो है कोर्स के नाम लिखे हैं, आप कोई भी नाम यहाँ पर लिख सकते हो। इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से थोड़ा सा बोल्ड कर लेता हूँ। अभी देखिए ये लिस्ट जब मैंने बनाई तो ये बुलेट्स जो है अपने आप अप्लाई हो चुके हैं। ये जो बुलेट्स है ना, आप इस पर क्लिक करके बुलेट्स का ये जो स्टाइल है उसको चेंज कर सकते हो। आप इस स्टाइल में रख सकते हो, इसमें जिस भी स्टाइल में आपको रखना है उसे आप जो है इस पर क्लिक कर दीजिए, वो अप्लाई हो जाएगा। इसी में अगर आप जो है नंबर्स में बुलेट्स लगाना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक करिए, काफ़ी सारे नंबर्स बुलेट्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। जो भी बुलेट्स नंबर वाले आपको इस्तेमाल करने हैं आप उस पर क्लिक करके उन्हें जो है इस्तेमाल कर सकते हो। तो जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो देखिए ये नंबर बुलेट्स यहाँ पर अप्लाई हो चुके हैं। अगला ऑप्शन इसके अंदर है डिस्क्रीज आइडेंट और इंक्रीज आइडेंट, यानी जो आपने लिस्ट बनाई है इसको आप अगर आप थोड़ा थोड़ा बीच में खिसकाना चाहते हो तब ये ऑप्शन काम करता है। देखिए मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए थोड़ा थोड़ा इस तरीके से खिसक रहा है, ठीक है, इस साइड में। और अगर मैं थोड़ा इस पर क्लिक करूँगा तो थोड़ा थोड़ा इस साइड में खिसक रहा है, ठीक है। तो डिस्क्रीज आइडेंट इंक्रीज आइडेंट का इस्तेमाल करके आपने जो भी लिस्ट बनाई है उसको आप थोड़ा थोड़ा राइट साइड में, थोड़ा थोड़ा लेफ्ट साइड में जो है डिस्क्रीज और इंक्रीज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन इसी के अंदर है लाइन स्पेसिंग को लेकर के। जो भी आप power point में फाइल को बनाओगे अगर उनके बीच की लाइन की स्पेसिंग कम या ज़्यादा करना है तब ये ऑप्शन काम करता है। बस आपको इस तरीके से सेलेक्ट करना है जिनकी भी स्पेसिंग को कम करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए अभी 1.0 सेलेक्टेड है। अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे तो थोड़ी सी बढ़ जाएगी और इस पर क्लिक कर दोगे थोड़ी सी और बढ़ जाएगी, और इससे ज़्यादा बढ़ानी है तो आप इस पर क्लिक कर दोगे। फिलहाल हम लोग जो है 1.0 पर ही रहने देते हैं, ये सबसे कम स्पेस है। इसी में जो है अगला ऑप्शन है लेफ्ट अलाइन को लेकर के। अभी देखिए ये सेलेक्टेड है, यानी कि ये अप्लाई इसके अंदर है।
इससे ये फ़ायदा होता है कि जब ये क्लिक रहेगा तो लेफ़्ट साइड से जो भी आप लिखोगे वो लेफ़्ट साइड से अलाइन रहेगा। कभी कभार होता क्या है कि जैसे मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ, जैसे कि अभी देखिए ये जो है सेलेक्ट है और ये लेफ़्ट साइड से जब भी मैं कुछ भी यहाँ पर टाइप करूँगा, जैसे मैं DCA लिख देता हूँ तो देखिए ये लेफ़्ट साइड से लिखा हुआ आ रहा है। लेकिन कभी कभार क्या होता है कि हम इसे डिलीट करते हैं और ये लेफ़्ट साइड पे क्लिक नहीं रहता है, गलती से अगर ये राइट साइड पे क्लिक हो जाता है तो इधर साइड से ये लिखना स्टार्ट हो जाता है, तो हमको लगता है कुछ मिस्टेक हो गया है। जब हम कंप्यूटर के बारे में उतना नहीं जानते तब हमको ऐसा लगता है, जब इसके बारे में जान जाते हैं तो हमको पता चल जाता है कि ये राइट साइड से लाइन है, ठीक है। तो अगर आपके साथ ऐसी गलती हो रही थी तो आप जो है लेफ़्ट साइड से कर लीजिए, ऐसा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला इसके अंदर ऑप्शन है सेंटर का है। अगर आप इसको बिल्कुल सेंटर में लिखना चाहते थे तो बस आप इस पर क्लिक करिए, सेंटर की साइड में बिल्कुल आ जाएगा। जो भी चीज़ आप लिखोगे बिल्कुल सेंटर में रहेगी। अगर आप सेंटर इसके अंदर अप्लाई कर देते हो तो ये बिल्कुल सेंटर में चला जाएगा, इस तरीके से देखिए, ठीक है। लेकिन इसको सेंटर में करने से ये हमारा टेक्स्ट सेंटर में तो हुआ है, लेकिन ये घटबड़ हो चुका है। लेकिन अगर आप जो है यहाँ पर डिस्क्रीज आइडेंट और इंक्रीज आइडेंट का इस्तेमाल करते हैं तो ये घटबड़ नहीं होता। जैसे कि मैं इसे कंट्रोल जेड से कर देता हूँ इस तरीके से पहले जैसा, और मैं यहाँ पर जो है इंक्रीज आइडेंट और डिस्क्रीज आइडेंट पर क्लिक करूँगा तो देखिए ये इस तरीके से हमारा जो है बिल्कुल सेंटर में आ चुका है और घटबड़ भी नहीं है। अगर इसका साइज़ आपको कम लग रहा है तो यहाँ से आप बढ़ा लीजिए और यहाँ से जो है घटा लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आपको जो है ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। इसी में जो है अगला ऑप्शन है जस्टिफाई का। तो जस्टिफाई को समझने के लिए मैं यहाँ पर जो है कुछ टेक्स्ट मैंने कॉपी किया है, उसको पेस्ट कर देता हूँ ताकि चीज़ें आपको अच्छे से समझा पाऊँ। अभी देखिए यहाँ पर मैंने कुछ टेक्स्ट लिखे थे जिसको मैंने कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अभी देखिए लेफ़्ट साइड से अलाइन है, जिसकी वजह से जो है लेफ़्ट साइड से हमारे जो टेक्स्ट है बिल्कुल सीध में है, जबकि राइट साइड से कुछ घटबड़ दिख रहे हैं, ठीक है। तो दोनों साइड से बराबर करने के लिए हमको जस्टिफाई का इस्तेमाल करना पड़ता है और हम लोग करते भी हैं अपने डॉक्यूमेंट को सुंदर बनाने के लिए। जैसे ही हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे, माउस का लेफ्ट बटन दबाइए बिल्कुल लास्ट में ले जा करके और ऊपर की साइड में ड्रैग करके सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको जो है जस्टिफाई पर क्लिक कर देना है। तो देखिए दोनों तरफ से हमारे जो है टेक्स्ट बराबर हो चुके हैं, इस साइड से भी इस साइड से भी। तो यहाँ से आपको जस्टिफाई भी समझ में आ गया होगा। इसी में जो है अगला ऑप्शन है कॉलम को लेकर के। अगर जो है आप इसके अंदर कॉलम बांटना चाहते हो, ये जो आपने ये टेक्स्ट बॉक्स लिया है इसके अंदर आप कॉलम में डिवाइड करना चाहते हो, तब ये ऑप्शन काम आता है। जैसे कि मैं जो है इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर जो है मैं इसे 2 कॉलम में डिवाइड कर देता हूँ। तो देखिए ये 2 कॉलम में डिवाइड हो चुका है। पहला कॉलम ये है, दूसरा कॉलम ये है। तो अगर आपको कभी ऐसी ज़रूरत पड़ रही है power point में कॉलम में डिवाइड करने के लिए, तो आप जो है यहाँ पर क्लिक करके अपने ये जो टेक्स्ट बॉक्स है इसको जो है कॉलम में डिवाइड कर सकते हो। यहाँ पर मैक्सिमम 3 कॉलम दिया है, लेकिन अगर आपको इससे ज़्यादा कॉलम में डिवाइड करना है, वैसे तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी अगर आपको ज़रूरत पड़ जाती है तो आप मोर कॉलम पे क्लिक करके यहाँ पर नंबर ऑफ़ कॉलम में जितने नंबर ऑफ़ कॉलम देना चाहते हो, यानी 5, 10, 15, उस पर डाल करके ओके कर दोगे तो ये जो है उतने कॉलम में बढ़ जाएगा। इसमें जो है अगला ऑप्शन है टेक्स्ट डायरेक्शन को लेकर के। यहाँ से जो है आप अपनी टेक्स्ट की डायरेक्शन को चेंज कर सकते हो।
जैसे कि आप देखोगे इस पर क्लिक करोगे तो अभी जो है ये हॉरिजॉन्टल में क्लिक है और ये जो चीज़ें हमने लिखी है ये भी हॉरिजॉन्टल में है। लेकिन अभी जो है अगर आप इस तरीके से 190 डिग्री पे जो है रोटेट करना चाहते हो या 270 डिग्री पे रोटेट करना चाहते हो या फिर इस तरीके से करना चाहते हो तो आप इन ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए हम लोग जो है एक नई स्लाइड यहाँ से जो हमने ली है इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग लिखते हैं ADCA। ADCA मैंने लिख दिया है, इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर जो है बोल्ड कर लेते हैं। यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे और अगर मुझे जो है 90 डिग्री में रोटेट करना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा। अभी ये 90 डिग्री में रोटेट हो गया है। अगर फिर मैं जो है 270 में करना चाहूँ तो इस पर क्लिक करना होगा। फिर से अगर मैं जो है इस पर क्लिक करूँगा तो बिल्कुल इस तरीके से हो जाएगा। तो यहाँ पर आप जो है टेक्स्ट डायरेक्शन में जो है टेक्स्ट की डायरेक्शन को भी देख सकते हो। और यहाँ पर अगर मोर ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो और भी जो है इससे रिलेटेड सेटिंग आ जाएगी। जैसे कि अगर आप लेफ्ट साइड की देखिए अभी जो है लेफ्ट साइड सेलेक्ट है, अगर आप इसको जो है सेंटर में कर देते हो तो सेंटर में आ जाएगा। और इसको जो है अगर आप जो है राइट साइड में कर दोगे तो राइट साइड में आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से और भी बहुत सारी सेटिंग है। लेफ्ट मिडिल में कर दोगे तो लेफ्ट मिडिल में आ जाएगा। और यहाँ पे जो है जो सेटिंग हमको यहाँ पर मिली थी वो यहाँ पर भी मिल रही है। ठीक है, इसके अंदर जो है ये सारे जो बटन है ना वो आपको अलाइन टेक्स्ट वाले भी मिल जाएंगे। जैसे कि अगर मुझे जो है इस टेक्स्ट को अलाइन करना है तो मैं यहाँ पर अलाइन टेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। देखिए यहाँ पर लेफ्ट, सेंटर, राइट। अगर मुझे सेंटर में करना है तो यहाँ पर सेंटर हो जाएगा, लेफ्ट में करना है तो लेफ्ट में हो जाएगा, राइट में करना है तो राइट में। और मोर ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो फिर से देखिए टेक्स्ट बॉक्स की ही विंडो आई है और ये चीज़ें हमको यहाँ पर भी मिल चुकी है। तो हम जो है यहाँ पर लेफ्ट में ही इसको क्लिक करके देख लेंगे। इस तरीके से सारी सेटिंग आपको यहाँ पर मिल जाएगी। बारी बारी से आप सभी को चेक करिए, आप सभी चीज़ों के बारे में अच्छे से सीख जाओगे। तो यहाँ से अलाइन टेक्स्ट हमने सीख लिया है, टेक्स्ट डायरेक्शन भी सीख लिया है। अब बात करते हैं कन्वर्ट टू स्मार्ट आर्ट के बारे में। तो इसका इस्तेमाल करने के लिए हम लोग जो है इस वाली स्लाइड पे आएंगे, इसको जो है हम पूरा सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आएंगे कन्वर्ट टू स्मार्ट आर्ट, यहाँ पर आपको काफ़ी सारे डिज़ाइन मिलेंगे। जिस भी डिज़ाइन के अंतर्गत आप जो है इसको डिज़ाइन करना चाहते हो वो डिज़ाइन आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो मुझे जो है ये डिज़ाइन काफ़ी पसंद आया है, मैं इसी पे क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने से ये फ़ायदा है कि आप इसकी फ़ोटो को भी अगर चेंज करना चाहो तो इस पर डबल क्लिक करके कोई यहाँ से जो है फ़ोटो को भी लगा सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ से कोई भी एग्जाम्पल के लिए ये फ़ोटो लगा करके आपको दिखा देता हूँ आप कैसे फ़ोटो लगाओगे। देखिए ये फ़ोटो इसके अंदर लग चुकी है। ठीक है, इसी तरीके से आप बारी बारी से इन सभी में भी फ़ोटो ऐड कर सकते हो। तो ये प्रोफेशनल भी लग रहा है। अगर आपको जो है इस तरीके से स्मार्ट आर्ट की ज़रूरत है तो आप जो है कन्वर्ट टू स्मार्ट आर्ट पर क्लिक करके इसको स्मार्ट आर्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर अभी भी जो है इसमें आप स्टाइल वगैरह चेंज करना चाहो तो जब आप जो है स्मार्ट आर्ट में किसी भी टेक्स्ट को कन्वर्ट करोगे तो ऊपर की साइड में फॉर्मेट टैब और डिज़ाइन टैब खुल जाता है। अगर आप इसका लेआउट चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर काफ़ी सारे अभी भी लेआउट आपको मिल जाएंगे।
जो भी लेआउट आपको पसंद है उस पर आप बस क्लिक कर दीजिए, वो लेआउट चेंज हो जाएगा। अगर आप जो है इसका स्टाइल वगैरह भी चेंज करना चाहो तो यहाँ पर आकर के आप इसका स्टाइल भी चेंज कर सकते हो। और अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहो तो यहाँ से सिर्फ और सिर्फ कलर आप जो है चेंज कर पाओगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। और अगर आप जो है सिर्फ इसका कलर चेंज करना चाहो, जो हमने टेक्स्ट लिखा है सिर्फ इसका कलर चेंज हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, फॉर्मेट टैब ऊपर मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर टेक्स्ट पे फील पे जाना है और यहाँ पर जो भी आप कलर रखना चाहते हो वो यहाँ से जो है क्लिक कर देना इस पर, वो इसके अंदर फील हो जाएगा। अगर आप जो है इस शेप में भी कोई कलर वगैरह भरना चाहते हो तो बस इस पर क्लिक करिए, यहाँ पर जाइए फॉर्मेट वाले में शेप फील पर, यहाँ पर जो भी कलर आपको पसंद है उस पर क्लिक करिए, फिर जिसके अंदर भरना है उस पर क्लिक करिए, फिर से जाइए शेप फील पर, जो भी कलर आपको पसंद है उसमें आप जो है क्लिक करके भर सकते हो, या फिर जो है पिक्चर वगैरह, ग्रेडियंट वगैरह या फिर टेक्सचर वगैरह भी आप इस तरीके से यहाँ से जो है इस्तेमाल कर सकते हो। तो हम ये टेक्सचर इस्तेमाल कर लेते हैं। इसमें जो है और भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जो कि हम लोग MS word में पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं आपको power point में भी सिखाऊंगा इन सभी के बारे में। जब हम लोग जो है इंसर्ट टैब पढ़ेंगे, यहाँ से कोई शेप लेंगे हम लोग या फिर पिक्चर लेंगे तो भी आपको जो है यहाँ पर ये फॉर्मेट टैब ओपन मिलेगा इंसर्ट वाले टैब में पढ़ने के बाद भी। तो हम लोग जब इंसर्ट टैब पढ़ेंगे तब हम लोग जो है फॉर्मेट टैब में इन सभी के बारे में दोबारा से आपको रिवाइज़ करा दूंगा। फिलहाल जो है हम लोग पढ़ रहे थे होम टैब के कन्वर्ट टू स्मार्ट आर्ट के बारे में, जिसके बारे में मुझे पता है कि आपने कंप्लीट जो है सीख लिया होगा और आपको ये समझ में भी आ गया होगा कि कैसे अप्लाई करना है। अब बात करते हैं ड्राइंग वाले भाग में ये जो सारे बटन दिए गए हैं इन सभी को आप कैसे इस्तेमाल करोगे। तो यहाँ से आप जो है कोई भी शेप लेकर के अपने ये जो आपने स्लाइड ली है इसके अंदर बना सकते हो। जैसे कि अगर मुझे ये शेप बनाना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, इस तरीके से हमारा माउस पॉइंटर बन जाएगा। जहाँ पर भी आपको बनानी है माउस का लेफ्ट बटन दबा के इस तरीके से क्लिक करके ड्रैग कर देना है, तो ये बना बनाया आपको मिल जाएगा। जब आप इसको बनाओगे तो जो हमने ये स्मार्ट आर्ट बनाया था, जो फॉर्मेट टैब खुला था, सेम वही फॉर्मेट टैब यहाँ पर भी खुल गया है, जिसमें आप जो है इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो। जैसे इसका कलर चेंज करना हो, जो भी करना हो, यहाँ से आप मैनुअल इसका कलर चेंज कर सकते हो, जिस भी स्टाइल में आप कलर चेंज करना चाहते हो, पिक्चर भरना हो, ग्रेडियंट भरना हो या फिर टेक्सचर वगैरह भरना हो तो वो भी भर सकते हो। इसी के साथ जो है इसमें वर्ड आर्ट स्टाइल भी मिलता है, जो कि सिर्फ वर्ड आर्ट पे ही काम करता है, यानी शब्दों पर सिर्फ ये काम करता है। और बात करते हैं ब्रिंग टू फ्रंट और बैक के बारे में, तो ये चीज़ें आपको जो है होम टैब में भी यहाँ पर मिल जाती हैं। अरेंज वाले में देखिए bring to front, bring to back दोनों का काम सेम है, जो आपको फॉर्मेट में मिल रहा है और जो आपको होम में मिल रहा है। तो यहाँ पर हमने शेप के बारे में सीख लिया है। यहाँ पर आपको ढेर सारे शेप मिलेंगे जिनको भी आप बनाना चाहो इस तरीके से बना सकते हो। अब बात करते हैं अरेंज वाले ऑप्शन में, जो आपको ये सारे ऑप्शन दिए गए हैं इनको आप कैसे इस्तेमाल करोगे। देखिए ब्रिंग टू फ्रंट का मतलब ये है कि आपने अगर दो शेप इस तरीके से बनाए हैं और आप पीछे वाले शेप को ऊपर लाना चाहते हो और ऊपर वाले को पीछे ले जाना चाहते हो तो ब्रिंग टू फ्रंट काम करता है। अगर आप सेंड टू बैक कर दोगे तो जो ऊपर वाला है वो बैक चला जाएगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए वो पीछे चला गया है।
वहीं अगर मैं ब्रिंग टू फ्रंट पे क्लिक करूँगा तो वो ऊपर आ जाएगा। तो बस आप इतना समझ लीजिए कि पीछे ले जाना हो, आगे ले जाना हो, तब ये चार ऑप्शन काम करते हैं। इसी में जो है अगला ऑप्शन है ग्रुप का, अनग्रुप का, रीग्रुप का। इसके लिए जो है आपको इसकी डुप्लीकेट कॉपी बना लेनी है। जैसे कि मैं इसको कंट्रोल बटन दबा के ऊपर की साइड में ड्रैग करूंगा तो इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगी। और मैं जो है इसका थोड़ा सा कलर जो है यहाँ पर आकर के चेंज कर देता हूँ कुछ ऐसा। अब जो है हम लोग होम टैब पर ही आएंगे और यहाँ पर ये वाला हमारा शेप सेलेक्ट है। शिफ्ट बटन दबा करके इसको भी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आएंगे अरेंज पे और यहाँ पर कर देंगे ग्रुप। ये दोनों पहले अलग अलग थे, अब ये जो है एक ही में कन्वर्ट मतलब ग्रुप हो चुके हैं। अगर आप बाहर क्लिक करके फिर से इस पर क्लिक करोगे तो एक ही बार में ये सेलेक्ट होगा और आप कहीं पर भी लेके जाओगे तो आप इसे एक ही बार में कहीं पर भी ले जा करके रख सकते हो। इसी में जो है अगला ऑप्शन है अनग्रुप का। अगर आप इसको जो है अनग्रुप पहले जैसा करना चाहते हो तो अनग्रुप पे क्लिक करिए, ये अनग्रुप हो जाएगा। इसी में जो है अगला ऑप्शन है रीग्रुप का। तो इस पर क्लिक करके आप जो आपने अनग्रुप किया है उसको दोबारा से रीग्रुप कर सकते हो। इसी में जो है अगला ऑप्शन है अलाइन करने का। अगर आप जो है इसको सेंटर में अलाइन करना चाहते हो तब ये ऑप्शन काम करता है। इसके लिए हमको अनग्रुप करना होगा। इसके बाद जो है हमको अलाइन पे क्लिक करना है। अगर हम सेंटर में क्लिक करेंगे तो देखिए ये सेंटर में बिल्कुल हो चुके हैं। तो अगर आपको जो है अलाइन करना है टॉप से, मिडिल से, राइट से, सेंटर से, तो आप इन ऑप्शन का इस्तेमाल कर लीजिए। इसी में जो है अगला ऑप्शन है रोटेट का। अगर आपने जो शेप बनाई है उसको रोटेट करना चाहते हो तो आप इस ऑप्शन पे आइए। यहाँ पर आप जिस भी एंगल में रोटेट करना चाहते हो आप जो है उस पर क्लिक कर दीजिए, वो उस एंगल में रोटेट हो जाएगा। अभी देखिए ये इस एंगल में रोटेट हो चुका है। बस आपको इतना समझना है कि अगर आपने कोई शेप वगैरह ली है और उसको आप अरेंज करना चाहते हो तो अरेंज वाले बटन पे क्लिक करिए। जितने भी ऑप्शन है उन सभी का इस्तेमाल करके आप जो है शेप को अरेंज कर सकते हो। इसी में जो है अगला ऑप्शन है क्विक स्टाइल का। अगर आप यहीं पर रहकर इस शेप का स्टाइल चेंज करना चाहते हो तो आप क्विक स्टाइल पे क्लिक करिए। यहाँ पर आपको ढेर सारे स्टाइल मिलेंगे। जो भी स्टाइल आपको पसंद है बस उस पर जाने के बाद क्लिक कर दीजिए, वो स्टाइल इसके अंदर अप्लाई हो जाएगा। अगर आप खुद से इसके अंदर कलर भरना चाहते हो तो सेव फील पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको ढेर सारे कलर मिलेंगे, जो भी कलर आपको भरना है वो भर दीजिए। या फिर जो है पिक्चर पे जाइए। पिक्चर अगर आपको भरनी है तो आपको अपने कंप्यूटर से उस पिक्चर को लेना है जो आप उसके अंदर भरना चाहते हो। पिक्चर सेलेक्ट करनी है, इसके बाद इंसर्ट पे क्लिक करना है, वो पिक्चर इसके अंदर आ जाएगी। और अगर आप जो है इसको कलर करना चाहो तो इस तरीके से कलर भी कर सकते हो। अगला ऑप्शन है शेप आउटलाइन। तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप जो है शेप की आउटलाइन में कलर दे सकते हो। अभी देखिए व्हाइट कलर की आउटलाइन है, अगर आप इसको रेड करना चाहो तो इस पर क्लिक करिए, ब्लैक करना चाहो तो इस पर क्लिक करोगे तो ब्लैक कलर की आउटलाइन आ जाएगी। इसी में जो है अगला ऑप्शन है शेप इफेक्ट का। तो यहाँ पर आपको ढेर सारे इफेक्ट मिलेंगे। अगर आपको प्रीसेट लगाना है कुछ इस तरीके से तो आप प्रीसेट इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपको जो है शेडो देनी है तो इस तरीके से आप यहाँ पर क्लिक करके जो भी आपको शेडो पसंद है आप उस पर बस क्लिक कर दोगे, शेडो अप्लाई हो जाएगी। और अगर आपको जो है रिफ्लेक्शन लगाना है, जैसे मिरर होता है ना उस तरीके से, देखिए मिरर जैसा दिखाई देगा। और अगर आपको जो है सॉफ्ट एजेस करना है, थोड़ा सा कम दिखाई दे, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। वहीं अगर आपको जो है ग्लो कराना है तो आप इस तरीके से ग्लो करा सकते हो। वहीं पर अगर आपको जो है बेवल करना है तो आप इस तरीके से बेवल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। 3D rotation चाहिए तो 3D rotation इस तरीके से कर सकते हो। तो शेप में अगर आपको इफेक्ट चाहिए तो आप यहाँ पर आइए, सभी को बारी बारी से चेक कर लीजिए, जिस पर भी आप क्लिक करोगे वो अप्लाई होगा। बारी बारी से आप सभी को चेक करके देख सकते हो। तो यहाँ से हमने ड्राइंग वाले पार्ट को भी कंप्लीट कर लिया है। अब बात करते हैं फाइंड, रिप्लेस और सेलेक्ट ऑप्शन के बारे में। सबसे पहला ऑप्शन है फाइंड का। तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके जो भी आपने स्लाइड के अंदर जो भी वर्ड लिखे हैं अगर आप उसको फाइंड करना चाहो तो आप बड़े ही आसानी से फाइंड कर सकते हो। बस आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस तरीके से एक जो है पॉपअप विंडो आएगी। जो भी आपको वर्ड को फाइंड करना है इसके अंदर आपको वो वर्ड जो है टाइप कर देना है। जैसे कि मैंने लिखा गुरु, लिखने के बाद जो है फाइंड नेक्स्ट पे आप क्लिक करिए तो देखिए ये बता दिया है कि यहाँ पर गुरु लिखा हुआ है। अगर आप जो है फिर से फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो कहीं अगर और भी लिखा होगा तो ये बताएगा, अगर नहीं लिखा होगा तो नहीं बताएगा। देखिए अब ये नहीं लिखा हुआ है इसलिए जो है ये नहीं बताया है। इसको ओके कर दीजिए, यहाँ से क्लोज कर दीजिए। अगला ऑप्शन है रिप्लेस का। तो आप इस बटन पर क्लिक करके जो है रिप्लेस कर सकते हो। जिस भी शब्द को आपको रिप्लेस करना है वो ऊपर लिखना है, जिस भी शब्द से रिप्लेस करना है वो आपको नीचे लिखना है। जैसे कि मैं गुरु को जो है यहाँ पर ज्ञान के नाम से रिप्लेस करके आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर लिखता हूँ ज्ञान, मैंने लिखा ज्ञान, गुरु के जगह पर ज्ञान लिखा हुआ आ जाए तो मैंने यहाँ पर ऊपर लिखा गुरु, गुरु को हटा दीजिए, ज्ञान को ला दीजिए। इसी तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो देखिए ये हमको मिल चुका है और यहाँ पर हम लोग रिप्लेस पे क्लिक करेंगे और रिप्लेस ऑल पे अगर आप क्लिक कर दोगे तो जहाँ जहाँ पर गुरु होगा एक ही बार में रिप्लेस हो जाएगा। तो रिप्लेस ऑल पे क्लिक करते हैं या फिर रिप्लेस पे ही क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर हम लोग ओके करेंगे। तो देखिए जहाँ पर गुरु था वहाँ पर ज्ञान लिखा हुआ आ चुका है। इस तरीके से आप रिप्लेस बटन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगला ऑप्शन है सेलेक्ट का। तो इसके अंदर आपको 3 बटन मिलते हैं। सेलेक्ट ऑल पे अगर आप क्लिक कर दोगे तो सभी का सभी जो भी आपके स्लाइड के अंदर जो कुछ भी आपने लिया था वो सब एक साथ ही सेलेक्ट हो जाएगा। अगला ऑप्शन है सेलेक्ट ऑब्जेक्ट का। तो ये पहले से ही क्लिक है। हम जो है क्लिक करके जिस भी ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे सिर्फ वही जो है सेलेक्ट होगा, ये पहले से ही क्लिक है। अगला ऑप्शन है सिलेक्शन पैनल का। तो इस पर आप जब क्लिक करोगे तो इस तरीके से एक पैनल खुलेगा। जो भी आपने अपनी स्लाइड के अंदर जो भी चीज़ें बनाई है उसका सब यहाँ पर जो है डिटेल दिखाई दे रहा है। जिस पर भी आप क्लिक करोगे वो सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए रेक्टेंगल 14 ये सिलेक्टेड है, यहाँ पर क्लिक है, इस पर क्लिक करूँगा तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। इस पर क्लिक करूँगा देखिए ये सेलेक्ट है, इस पर क्लिक करूँगा देखिए ये हमारा जो वर्ड स्मार्ट आर्ट था वो सेलेक्ट हो गया है। टाइटल 9 पे क्लिक करूँगा ये सेलेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको सेलेक्ट ही कर सकते हो। सेलेक्ट में जितने बटन दिए हैं वो सेलेक्ट करने के ही इस्तेमाल में आते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको power point के होम टैब के जितने भी ऑप्शन हैं उनके बारे में डिटेल में आप सभी को समझा दिया है। अगर आपको जो है कोई भी ऑप्शन समझ में नहीं आया है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं उसका कमेंट बॉक्स में ही ज़रूर रिप्लाई दूंगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।